हे गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। आज हम लोग jssc ऑल एग्जाम से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट paper 1 के क्वेश्चंस को देखेंगे। आज हम लोग हिंदी में बनने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और जानेंगे jssc के परीक्षाओं में हिंदी में किस प्रकार के क्वेश्चंस बनते हैं। हिंदी बेसिकली jssc के सभी परीक्षाओं में क्वालिफाइंग नेचर का होता है और paper 1 में पूछा जाता है। कुछ कुछ एग्जाम्स जैसे कि जेटेट में हिंदी मेन पेपर के रूप में भी पूछा जाता है। तो चाहे आपका मेन पेपर के रूप में हिंदी रहे या फिर क्वालिफाइंग नेचर के रूप में हिंदी रहे, आज का ये वीडियो बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है। मुख्य रूप से jssc cgl और jssc lab assistant का डेट दे दिया, दिया गया है और इसके लिए paper 1 क्वालिफाई करना बहुत ही अधिक आवश्यक है, क्योंकि paper 1 अगर आप क्वालिफाई नहीं करते हैं तो पेपर 2 या फिर पेपर 3 जो भी आपका मेन पेपर है जांच नहीं होगा। और jssc cgl में paper 1 में आपका हिंदी के साथ इंग्लिश है, इंग्लिश आपका टफ है, हिंदी आसान है, हिंदी आपको पेपर क्वालिफाई करके देगा। उसी प्रकार लैब असिस्टेंट का परीक्षा में हिंदी प्लस जीके के क्वेश्चन रहेंगे और लैब असिस्टेंट के जो भी स्टूडेंट है जीके से उनका दूर दूर तक नाता नहीं है, इसीलिए एक ही ऑप्शन है आपका, हिंदी अच्छे से पढ़िए, आपका जो पेपर है वो क्वालिफाई हो जाएगा। हिंदी थोड़ा सा टफ रहता है, लेकिन फिर भी जिस प्रकार के jssc परीक्षाओं में एग्जाम लिया जाता है और जिस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं उसी लेवल का मैं paper 1 को करवा रहा हूं, जिससे आपका प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं हिंदी से आपके आने वाली परीक्षा में किस प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे, और अगर आपने वीडियो को देखना शुरू कर चुका है और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। आपके लाइक से ही हमें पता चलता है कि किस प्रकार के वीडियोस आपको प्रोवाइड करवाए जाएँ। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। पिछले वीडियो में जहां से हम लोगों ने एंड किया था वहीं से आज के इस वीडियो को स्टार्टिंग करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से संज्ञा का उदाहरण नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो कि संज्ञा का उदाहरण नहीं है। सुंदरी, वह, मानव या फिर पटना। चलिए मैं 5 सेकंड का टाइम दे दे रहा हूं, आप अपना उत्तर कमेंट में लिख सकते हैं या फिर खुद से मन में दोहरा करके अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आपको जो उदाहरण दिख रहा है सुंदरी, वह, मानव या फिर पटना, इन सभी उदाहरण में आपको पता चल रहा होगा ऑप्शन बी जो है ये संज्ञा नहीं है बल्कि ये सर्वनाम है, जबकि सुंदरी, मानव, पटना ये संज्ञा है। सुंदरी किस प्रकार का संज्ञा है? ये भाववाचक संज्ञा है। मानव जातिवाचक संज्ञा है, पटना व्यक्तिवाचक संज्ञा है। इस प्रकार का क्वेश्चन आपके आने वाली परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो याद रखेंगे कौन सा उदाहरण ऐसा है जो कि संज्ञा नहीं है, तो वह उदाहरण हो जाएगा संज्ञा नहीं है क्योंकि ये सर्वनाम का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। निम्न विकल्पों में से अशुद्ध वाक्य का चयन आपको करना है। बिजली गरज रही है, बिजली चमक रही है, रात का भोजन अच्छा था, या फिर लास्ट ऑप्शन है आपके दर्शन पर्याप्त होंगे। कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो कि अशुद्ध वाक्य है, ये आपको चूज करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताएंगे।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिजली गरज रही है। ये जो ऑप्शन है ये आपका अशुद्ध वाक्य हो जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिजली गरज रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए इंस्ट्रक्शन दिया गया है 141 से 145 तक आपको एक गद्यांश दिया गया है, अर्थात अनुच्छेद से संबंधित ये क्वेश्चन है। लैब असिस्टेंट के परीक्षाओं में ध्यान रखेंगे, आपका अनुच्छेद से संबंधित 25 प्रश्न पूछा जाएगा और ग्रामर से संबंधित 25 प्रश्न पूछा जाएगा। तो दोनों ही प्रकार के क्वेश्चंस को मैं कवर करवा दूंगा ताकि आपको हिंदी में किसी भी प्रकार का तकलीफ ना हो। तो चलिए अनुच्छेद को मैं पढ़ देता हूँ, आप वीडियो को पॉज करके अनुच्छेद को खुद से पढ़ सकते हैं। भारतवर्ष में आकाश में जो अनेक छायाएं घूम रही है उन्हें जांचने और परखने के लिए हमें पूर्ण रूप से जागृत और चैतन्य साहित्यकारों की आवश्यकता है। आज की शंकाओं और हिलती हुई आस्थाओं को शामिल और स्थिर बनाने का काम उस साहित्यकार के आगमन की प्रतीक्षा कर रही है जो भविष्य में खिलने वाले फूलों का संवाद आज के मनुष्य को सुना सके। हृदय हृदय में जो एक उत्साह, प्राण प्राण में जो एक अनिर्वचनीय उमंग है तथा जन जन में जो मूक आशा किलोल कर रही है उसकी परिभाषा साहित्य में जाएगी, राजनीति और विज्ञान में नहीं। बुद्धि और तर्क मनुष्य के मस्तिष्क को संतुष्ट करते हैं। कर्म की प्रेरणा तो हमेशा हृदय से ही आती है। हमारे सामने जो सपने घूम रहे हैं उन्हें मूर्त रूप देने के लिए मनुष्य को प्रेरित करना लेखकों और कवियों का काम है। ये हमारा गद्यांश है, इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन है चलिए उनको देखते हैं और जानते हैं किस प्रकार के क्वेश्चंस हमारे अनुच्छेद से बनेंगे। तो जो भी अनुच्छेद या फिर गद्यांश दिया गया था उससे संबंधित इस प्रकार के क्वेश्चन दिए गए हैं। चलिए इसको सॉल्व करने का हम प्रयास करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आज हमें किसकी आवश्यकता है? साहित्यकारों की, जागृत और चैतन्य साहित्यकारों की, वैज्ञानिकों की या फिर जागृत और चैतन्य वैज्ञानिकों की। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप देने का प्रयास करेंगे। आप कमेंट में अपना उत्तर लिख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आज हमें किसकी जरूरत है? जागृत और चैतन्य साहित्यकारों की। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्यकार का क्या काम, साहित्यकार क्या काम करता है ये आपको बताना है। अनुच्छेद के अनुसार आप अपना उत्तर दे सकते हैं। शंकाओं का समाधान ढूंढता है, शंकाओं को शांत और आस्थाओं को स्थिर बनाता है, साहित्य सृजन का काम करता है, या फिर लास्ट ऑप्शन है मानव समाज के लिए साहित्य की रचना करता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे अनुच्छेद के अनुसार साहित्यकार का क्या काम रहता है। तो अगर आपने अनुच्छेद को अच्छे से सुना होगा तो मेरे ख्याल से इसका आंसर आपको झट से दिमाग में आ रहा होगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शंकाओं को शांत और आस्थाओं को स्थिर बनाता है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। मनुष्य के मस्तिष्क को कौन संतुष्ट करता है? बुद्धि और तर्क, साहित्यकार, वैज्ञानिक या फिर राजनीतिज्ञ। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देने का आप प्रयत्न करें।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बुद्धि और तर्क। मनुष्य के मस्तिष्क को कौन शांत करता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा बुद्धि और तर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्म की प्रेरणा हमें कहाँ से मिलती है? बुद्धि से, हृदय से, मस्तिष्क से या फिर सपनों से? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए। अनुच्छेद के अनुसार आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हृदय से। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे सपनों को मूर्त रूप कौन देता है? लेखक और कवि, राजनीतिज्ञ, वैज्ञानिक या फिर गणितज्ञ? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर 145 का करेक्ट आंसर क्या होगा? हमारे सपनों को मूर्त रूप कौन देता है? इसका करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद के अनुसार ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। तो ये पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि अनुच्छेद से पूछे गए थे। अब चलिए ग्रामर के क्वेश्चंस को देखते हैं। बे उपसर्ग किस शब्द समूह में नहीं आता है? चार ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा ऐसा शब्द समूह है जिसमें बे उपसर्ग नहीं आता है। बेरहम, बेखुदी, बेदम, बेईमान, बाइज्जत या फिर बाकायदा, बेसहारा या फिर बेइज्जत। दो दो युग्म, दो दो शब्द दिए गए हैं, अर्थात कि एक एक युग्म दिया गया है। इसमें आपको बताना है कि कौन सा युग्म ऐसा है जिसमें बे उपसर्ग नहीं है। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर सभी कोई देंगे। तो उपसर्ग किसे कहते हैं? जो कि शब्द के पहले लगता है या फिर शब्दांश के पहले लगता है और शब्दांश के अर्थ को परिवर्तित कर देता है या फिर उसके अर्थ को विशिष्टता ला देती है उसके अर्थ में, उसे हम लोग उपसर्ग कहते हैं। तो बे उपसर्ग इन सारे ही ऑप्शंस में है, जैसे कि बेरहम, बेखुदी में भी है, बेदम या फिर बेईमान में भी है, बेसहारा, बेइज्जत में भी है, लेकिन ये ऑप्शन सी में नहीं है, बाइज्जत या फिर बाकायदा में बे उपसर्ग नहीं है। तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन्नोती शब्द में क्या प्रत्यय है? ये आपको बताना है। प्रत्यय क्या है? जो कि शब्दांश के अंत में लगता है और शब्द के अर्थ में विशिष्टता ला देती है या फिर शब्द के अर्थ को परिवर्तित कर देती है। तो आपको बताना है कि मन्नोती जो शब्द है इसमें कौन सा प्रत्यय है? मन, मनो या फिर ती या फिर ओती। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए, मनोती शब्द में कौन सा प्रत्यय है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ओती। मनोती में कौन सा प्रत्यय है? ओती आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रत्यय युक्त है? कौन सा शब्द ऐसा है जो कि प्रत्यय युक्त है, अर्थात कि जिस शब्द में प्रत्यय को अलग किया जा सकता है वैसा शब्द आपको बताना है। नगर, सागर, बाजीगर या फिर अगर। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे, कौन सा शब्द ऐसा है जो कि प्रत्यय युक्त है। चलिए क्वेश्चन नंबर 154 का करेक्ट आंसर देंगे।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी बाजीगर। बाजीगर में प्रत्यय है, जबकि नगर, सागर और अगर, इसमें आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो किसी भी प्रकार का प्रत्यय आपको नजर नहीं आएगा। तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी बाजीगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौके की तलाश में रहना के लिए सही मुहावरा कौन सा है? मौके की तलाश में रहना कौन सा मुहावरे का अर्थ है ये आपको बताना। टस से मस ना होना, ठोह में रहना, प्राण पखेरु उड़ जाना या फिर पानी उतरना। चलिए इसका करेक्ट आंसर देंगे। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ठो में रहना, अर्थात कि मौके की तलाश में रहना। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठो में रहना, ऑप्शन बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चेहरे की हवाइयां उड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तेजी से चलना, घबरा जाना, जवाब ना देना या फिर क्रोधित होना। चेहरे की हवाइयां उड़ जाना ये एक मुहावरा है और इसका अर्थ क्या है ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी घबरा जाना। चेहरे की हवाइयाँ उड़ जाना, अचानक से घबरा जाते हैं तो उस टाइम चेहरे की हवाइयाँ उड़ जाती है। अगर आप क्वेश्चन को दो तीन बार रीडिंग करेंगे तो भी आपका आंसर ऑप्शन में दिख दिख जाएगा। ठीक है, हिंदी में आपका बहुत समय रहेगा, तीन घंटे का समय बहुत होता है। दो घंटा अगर आप सो भी जाएंगे तो एक घंटा में आराम से पूरा सकते हैं। पता नहीं तीन घंटे का समय क्यों दिया है हिंदी हिंदी और आपका जीके में, मुझे तो पता नहीं चलता है, लेकिन फिर भी jssc है, कुछ भी कर सकता है। आप हिंदी में आराम से रहिएगा, एक एक जो क्वेश्चन है उसमें दो तीन मिनट का समय लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप सही करके आ सकते हैं। ठीक है, जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मैं उनको करवा दे रहा हूँ। मुझे पता है मैं आज से पंद्रह साल का जो भी jssc का एग्ज़ाम्स हुआ है सभी के हिंदी क्वेश्चंस को मैंने स्टडी किया है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को भी मैंने करवा दिया है, जाकर के प्लेलिस्ट में पेपर वन का सारे वीडियोस देख लीजिएगा। जो भी पहले वीडियोस आए थे सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के वीडियोस हैं, उन सारे क्वेश्चंस के आधार पर ही मैं आपको क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। और भरोसा रखिए ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले परीक्षा के लिए बहुत अधिक इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। पुत्री के द्वारा माता को पत्र में संबोधन होगा। जो आप पत्र लेखन करते हैं उसमें पुत्री के द्वारा माता को क्या संबोधन किया जाता है? प्रिय माता जी, पूजनीय माता जी या फिर आदरणीय माता जी या फिर उपरोक्त सभी। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे। अगर आप एक शुद्ध रूप में पत्र लिखते हैं, एक पुत्री के द्वारा माता को क्या संबोधन किया जाएगा? पूजनीय माताजी, क्योंकि माताजी पिताजी पूजनीय होते हैं तो पूजनीय का यहाँ पे उपयोग होगा, प्रिय माताजी नहीं होगा। मित्र को नहीं लिख रहे हैं, माताजी को लिख रहे हैं। ठीक है, आदरणीय भी नहीं होता है, यहाँ पे माताजी के लिए पूजनीय शब्द का उपयोग होता है, तो इसे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा।
बहुत सारे स्टूडेंट उपयुक्त सभी करके आएंगे, मुझे पता है, लेकिन इसीलिए ये सब क्वेश्चन करवा रहा हूँ। छोटे छोटे गलतियाँ हो जाती है, याद रखेंगे। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा, पूजनीय माताजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। कौन सा शुद्ध वर्तनी होगा? अंताक्षरी, आरोग्य, अभिषेक या फिर अनुग्रहत। कौन सा शुद्ध वर्तनी होगा ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, आरोग्य जो है ये शुद्ध वर्तनी होगा, ऑप्शन बी। ठीक है, नीचे है कौन सा अशुद्ध वर्तनी है ये आपको बताना है। आनंद, अधीन, आदर्श या फिर ईसाई। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए, कौन सा अशुद्ध वर्तनी है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आदर्श, देखने से ही पता चल रहा है यह अशुद्ध है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रिक परिवार की प्रमुख भाषा कौन सी है? ऑस्ट्रिक परिवार की प्रमुख भाषा, देशज शब्द पूछा जाता है, विदेशी शब्द पूछा पूछा जाता है, तत्सम, तद्भव, ये सभी शब्द अच्छे से देख लीजिएगा, प्रीवियस वीडियोस में मैंने करवा दिया था। ठीक है, ऑस्ट्रिक परिवार की प्रमुख भाषा कौन सा है? तमिल, मुंडा, तिब्बती या फिर खासी। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर 165। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मुंडा। ऑस्ट्रिक परिवार का आपका प्रमुख भाषा ऑप्शन बी होगा मुंडा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से चांदनी का पर्यायवाची नहीं है। कौन सा शब्द ऐसा है जो कि चांदनी का पर्यायवाची नहीं है? चंद्रिका, चंद्रप्रभा, चंद्र या फिर कौमुदी। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए। चार ऑप्शन ऐसे हैं जो कि दिए गए हैं और जिसमें तीन ऑप्शन ऐसा है चांदनी का पर्यायवाची है, जबकि एक ऑप्शन ऐसा है जो कि चांदनी का पर्यायवाची नहीं है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चांद्र जो तो होता है ये चांदनी का पर्यायवाची नहीं है, जबकि चंद्रिका, चंद्रप्रभा, कौमुदी ये तीनों ही शब्द चांदनी का पर्यायवाची होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी चंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रचम निम्न में से किसका पर्यायवाची है? केतन, कासर, सारस या फिर इनमें से कोई नहीं। परचम जो शब्द है ये किसका पर्यायवाची शब्द है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए। तो परचम जो शब्द है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, परचम शब्द किसका पर्यायवाची शब्द है? ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा केतन। केतन का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा परचम, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है अस्थि का तद्भव शब्द कौन सा है, ये आपको बताना है। हड्डी, अस्थि, अत या फिर हस्ती। चलिए, अस्थि का तद्भव शब्द क्या होगा? तद्भव अर्थात कि संस्कृत के शब्द में थोड़ा सा बदलाव करके हम लोग हिंदी में जो उपयोग करते हैं उसे तद्भव शब्द कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए हड्डी। अस्थि को हम लोग हड्डी के रूप में उपयोग करते हैं। पहचान का तत्सम शब्द बताइए, प्रत्यय विज्ञान या फिर प्रज्ञान, अभिज्ञान या फिर अवधान। पहचान का तत्सम शब्द अर्थात कि संस्कृत के शब्द जो हूबहू हम लोग उपयोग करते हैं ना, उसको हम लोग कहते हैं तत्सम शब्द। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रत्यभिज्ञान। ठीक है, प्रत्यभिज्ञान पढ़ने से ही पता चल रहा है कि संस्कृत जैसा थोड़ा सा सुनाई दे रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, घुड़दौड़ का समास विग्रह क्या होगा? घोड़े पर दौड़, घोड़े से दौड़, घोड़ों की दौड़ या फिर इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए, घुड़दौड़ का आपका समास विग्रह क्या होगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी घोड़ों की दौड़। घुड़दौड़ का समास विग्रह क्या होगा? ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा घोड़ों की दौड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंत का संधि विच्छेद आपको बताना है। अज जोड़ अंत, अच जोड़ अंत या फिर अजह जोड़ अंत या फिर अंचत जोड़ अ। इसका करेक्ट आंसर दीजिए, संधि विच्छेद करना है आपको अजंत का। तो अज जोड़ अंत होता है होता है तो इसे थोड़ा सा देख लीजिएगा, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा अज जोड़ अंत, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, सदैव में प्रयुक्त संधि का आपको बताना है कौन सी संधि है। सदैव जो शब्द है इसमें कौन सी संधि का प्रयोग किया गया है? यण संधि, दीर्घ संधि, वृद्धि संधि या फिर आयादि संधि। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए। तो इसमें वृद्धि संधि का उपयोग किया गया है ऑप्शन सी, ठीक है। तो आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट हिंदी के क्वेश्चंस को देखें। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो को हम लोग अगले क्लास में कंटिन्यू करेंगे। अगर इसी प्रकार झारखंड से संबंधित आप विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे और सारे प्लेलिस्ट अलग अलग करके रख दिए गए हैं। क्षेत्रीय लैंग्वेज से संबंधित वीडियोस भी देखना चाहेंगे तो पंचपरगनिया से संबंधित वीडियोस आप देख सकते हैं। बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से अपना तैयारी करें। J JSSC lab assistant का डेट दे दिए दिया गया है, सात से ग्यारह के बीच में आपका परीक्षा होगा, तो थोड़ा सा अच्छे से अपना प्रिपरेशन करें। हिंदी को थोड़ा सा ध्यान दीजिए और केमिस्ट्री अगर आपका सब्जेक्ट है तो उनका भी सारे वीडियोस आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आज के इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार और मैं क्या बोलूँ, और कुछ मैं आपको नहीं बोल सकता हूँ। आपका मन है भाई, अगर करने का मन हो तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर देंगे। आपके रेस्पॉन्स से ही हमें पता चलता है कि इस प्रकार के वीडियोस आपके लिए लाभकारी हो भी रहे हैं या फिर नहीं हो रहे हैं। धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।